बच्चो आज हम लोग तीस रपार्ड प्रारम्ब करेंगे सिर्षक है आस्रमः अब इसमें अनुस्वार की संधी हर अक्या होता है या अनुस्वार कया से क्यों सब्सकिआ है उसके बारे में संदी के सही उसको पढ़ेंगे इसमें कहानी कुछ इस तरह है आस्माकम प्रदेश अस्य सीतापूर जनपदे नैमिकारण्यम प्राचीनम तीर्थ अस्थलम अतीव प्रसित्धम अस्थि हमारे प्रदेश के सीतापूर जनपद में नैमिकारण्यम प्राचीन तीर्थ अस्थल बहुत प्रसिद्ध है तत्रपुराकाले एकस्मिन आस्त्रमे रिशिया मुणया गुडवा कवया छात्रस्चो निवशंती अस्मों वहां पुराने समय में एक आस्त्रम में रिशी मुने गुरु कवी और छात्रगन रहते थे आस्त्रम अस्य विशाले परिसरे अस्वत्थ वट निम्ब असोक वरिच्छानाम गाना छाया परिव्याप्ता सीथ वहां आस्त्रम के विशाल परिसर में अस्वत्थ यानी पीपल बट यानी बर्गद निम्ब और असोक के वरिच्छ गहन छाया से परिव्याप्त थे गहन छाया देते थे तत्र फलसालिन आम्रा मलकं पनस पेरू वरिच्छा वहंते अस्माँ वहां फलसाली आम्र अमलक पनस और पेरू आमला कट हल आदी के वरिच्छ थे काले काले च्वा मेग वर्सतियस्मों समय समय पर मेग वरस्ता था इदानी में पी तस्मिन आस्रमे धेनवह बलिवर्दाह अस्वाह अन्य च्वा पसवह स्वक्छंदम चरंगती इस समय भी उस आस्रम में धेनों यानी गाएं बैल घोडे और अन्य पसु स्वक्छंद रूप से स्वतंत्रता पुडवक घूमते थे चरते थे ब्रिक्छे सु कपिनाम कूर्दनम चटकानाम कूजनम मयोरानाम नर्तनम चो दर्सकेव्या आनंदम धदती ब्रिक्छों पर बंदरों की कूद चटक यानी गोरे या पक्छियों का कूजन मयोरों का नर्तन दर्सकों के को आनंद देते थे तस्या आस्रमस्यसमी पे गोमती नदी प्रभाती उस आस्रम के नज्दीक गोमती नदी बहती है तस्या निर्मलम जलम सर्वे आस्रम वासिना पिवंती अस्मा उसके निर्मल जल को सभी आस्रम वासी पीते थे आस्रम में पसु और पक्षी विरोध को छोड़ कर एक ही तीर पर पानी पीते थे एकत्र वशंती अस्मों एक ही जगा राते थे तत्र एवखादंती अस्मों चो और वहीं खाते थे तत्र चात्रानाम प्रते एते नियमा आसन वहाँ चात्रों के लिए ये नियम थे प्राता सुर्जोदयात पूर्वम उत्था तब्यम प्राता सुर्जोदया से पहले उठना चाहिए नद्याम सानम कर तब्यम नद्यों में स्नान करना चाहिए संध्यावंदन करनी चाहिए इस्वरा नमनिया इस्वर को नमन करना चाहिए सहईव खादनियम साथ भोजन करना चाहिए तता पठनाय कच्छायां गंतव्यम और पढ़ने के लिए कच्छा में जाना चाहिए इतान आश्रम नियमान सर्वी चात्रा सम्यक पृत्य पालयन इन आश्रम के इन नियमों को सवी चात्र सम्यक पालन करते थे संप्रत्यपी आत्रमोयं चात्रे ब्या स्रेष्टं संस्कारं प्रयक्षती आज भी ये आश्रम चात्रों के लिए स्रेष्ट संस्कार देते हैं तत्र जातिगतं भेदभावं विना सर्वे निवशंती वहां जातिगत भेदभाव के विना सभी राते हैं स्वास्ट संबर्धनाय तत्र व्यायामस्य योगस्य प्राकृतिक चिकित्सायास्चो सिक्षनम प्रचलती स्वास्ट संबर्धन के लिए स्वास्ट बढ़ाने के लिए वहाँ व्यायाम का योग का और प्राकृतिक चिकित्सा का सिक्षन चलता है और ऐसे ही आस्रम इस समय हर जगा होने चाहिए